Hello everyone, मेरा नाम है Tapish Jain. आज हम बात करेंगे निफ्टी और बैंक निफ्टी कल किस अकॉर्डिंग परफॉर्म कर सकता है। तो कल एक काफ़ी अच्छी चीज़ थी, मार्केट गैप अप में ओपन हुआ था, क्योंकि बाई चांस गैप डाउन होता या फिर नेगेटिव होता तो जो उसका सपोर्ट था, एक मेजर सपोर्ट था, वो ब्रेक हो जाता और वो ब्रेक होता तो फिर थोड़ा सा और मार्केट नेगेटिव हो सकता था। ऐसा नहीं कि आगे नहीं हो सकता वो चीज़ें, पर अभी हाँ एक बार टेम्प्रेरी वो प्रॉब्लम खत्म हो गई और अब उस सपोर्ट पर आने के लिए काफ़ी उसमें बीच में गैप आ जाएगा, क्योंकि कल काफ़ी अच्छा चला है मार्केट, तीन सौ पॉइंट से ऊपर चला है। और कल एक अच्छी चीज़ क्या हुई थी ना, एफ आई और बाइंग दोनों, एफ आई ए और डी आई ने दोनों ने मिलकर बाइंग करी है साथ में। अब हम बात देखो, परसों भी हमारी बात हुई थी कि पाँच सौ नब्बे करोड़ की एफ आई ने बाइंग करी है और ये देखना था कि वो नेक्स्ट डे भी आगे कंटिन्यू करते नहीं करते। तो कल दोनों की एक तरफा बाइंग से मार्केट में इतना अच्छा सस्टेन कर पाया मार्केट, क्योंकि कई बार क्या होता है ना, गैप अप खुलता है पर ऊपर जाते ही कोई ना कोई अगर एक भी अच्छी सेलिंग कर देता ना दोनों में से, तो फिर मार्केट वापस रिवर्स हो जाता है, कहीं ना कहीं चीज़ें दिक्कत वो आती है। पर दोनों ने एक तरफा मोमेंटम दिया, इस वजह से ये हुआ था। तो आगे भी मार्केट में कंडीशन अच्छी लग रही है, कल भी गैप अप हो सकता है या फिर पॉजिटिव ओपन हो सकता है। तो पहला लेवल्स क्या आता है मार्केट में, वो है वन सेवन थ्री सिक्स फोर का ये रेजिस्टेंस आ सकता है। अगर इसके ऊपर डायरेक्ट खुल जाए मार्केट तो वो आएगा वन सेवन फोर एट नाइन का, और ये भी अगर ब्रेक करता तो वन सेवन सिक्स डबल जीरो के आसपास आराम से मार्केट जा सकता है उस कंडीशन में। पर इसके लिए देखना आपको थोड़ी देर सस्टेन करना है कि पंद्रह मिनट तक मार्केट क्या रहता है कंडीशन पे। बाई चांस गैप अप होता है और फिर पंद्रह मिनट में थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग आने लग जाए, बाई चांस दोनों में से सेलिंग कर दें तो फिर आप वापस रिवर्स होने के चांसेज हैं। इनकेस अगर रिवर्स होता है तब भी सपोर्ट की तरह फिर वो वन सेवन थ्री सिक्स फोर काम करेगा। और सपोज करो कल मार्केट फ्लैट ओपन होता है, फ्लैट या दस पंद्रह बीस पॉइंट ऊपर नीचे आसपास खुलता है, तो पहला सपोर्ट कहाँ बनेगा वन सेवन वन सिक्स थ्री का, उसके बाद वन सेवन वन टू जीरो का, ये सपोर्ट की तरह काम करेगा फिर। तो ये हुई निफ्टी को लेकर कंडीशन। अब हम बात करेंगे बैंक निफ्टी को लेकर बात करते हैं। बैंक निफ्टी के शेयर्स ने देखा तो या तो अलग ही माहौल बना रखा था कल तो, मतलब वो तो सारे एक तरफ अच्छी खासे बैंकिंग के शेयर्स, एन बी एफ सी हो गए, महिंद्रा एंड महिंद्रा फाइनेंस हो गया, तो मतलब काफ़ी अच्छा था चीज़ें, तो सब एक तरफा मूवमेंट दिया और हज़ार पॉइंट करीबन से ज़्यादा बैंक निफ्टी चला है। और गैप अप ने भी उस चीज़ को बहुत अच्छे से रहा, उसको सस्टेन भी करा मार्केट ने। तो पहला रेजिस्टेंस अब कल बैंक निफ्टी के लिए आ सकता है वो है थ्री नाइन फाइव फोर वन का, उसके बाद थ्री नाइन डबल सिक्स जीरो का, ये रेंज हो सकती है जिसमें बैंक निफ्टी को दिक्कत आ सकती है इसके आसपास। और नीचे सपोर्ट कहाँ पे आ सकता है वो है three double eight six nine का, उसके बाद आएगा थ्री एट फोर नाइन जीरो का। तो ये तो सपोर्ट और रेजिस्टेंस हो गए। सपोर्ट आप चाहें तो एक बार वापस और नीचे एक भी है ये थ्री एट वन एट फोर का, चाहे तो नोट कर सकते हैं। बाकी दो सपोर्ट है जो लेवल्स कल के लिए काम कर जाएंगे पूरी तरह से, और दो रेजिस्टेंस है मार्केट के लिए। और ये हमेशा एक्सपेक्ट मत करो कि हमेशा हज़ार पॉइंट बारह सौ पॉइंट का आएगा। आप देखो ये चीज़ें ना कभी कभी होती है मार्केट में, और अभी तो जो कल आएगा वापस वीकली एक्सपायरी भी है, तो थोड़ा सा उस अकॉर्डिंग वोलेटाइल हो सकता है मार्केट में, ये चीज़ें होती रहती है। तो हर हमेशा ये मत प्लान करो कि हमें आठ सौ हज़ार पॉइंट का हमेशा बैंक निफ्टी में मोमेंटम मिल जाएगा या निफ्टी में ढाई सौ तीन सौ पॉइंट मिल जाएगा। ये वीक में एक दो बार हो जाता है, मतलब महीने में चार पाँच बार होता है, इस तरीके से चलता है कंडीशन। बाकी आप एक जो एवरेज उनका होता है ना, उस अकॉर्डिंग आप प्लान करें ट्रेड को लेकर हमेशा, कि उस अकॉर्डिंग मुझे प्रॉफिट बुक करना है या स्टॉप लॉस लेना है, वो सब चीज़ें प्लान करें। तो वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you friends.